कैसे हो दोस्तों? INDRA ENGLISH CLASSES में आप सभी का फिर से स्वागत है। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने पास्ट इंडेफिनिट Tense का कंप्लीट स्टडी किया। अब चलिए हम लोग Past Imperfect Tense देख रहे हैं। सबसे पहले हम लोग इसका definition जानते हैं, लेकिन इसको आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं कि आप लोग पूरा वीडियो ज़रूर देखिए, है ना। यही पढ़ने के लिए आप पूरे मार्केट घूमते हैं, कई टीचर्स के पास जाते हैं, लेकिन मैं आपको यूट्यूब के माध्यम से आपके घर तक पहुंचा रहा हूं, फिर भी आप पूरा वीडियो नहीं देखते हैं, ये दुख की बात है, है ना। लेकिन उम्मीद है कि आप लोग पूरा वीडियो देखेंगे, समझेंगे और अपने लिए, है ना, अपने लिए इसकी तैयारी करेंगे। चलिए हम लोग Past Imperfect Tense का definition पहले देखें। देखिए लिखा है the action, वैसी क्रिया व्हिच जो वाज ऑन, ऑन मतलब जारी होना, जो जारी थी इन पास्ट, पास्ट में, is called कहलाती है in Past Imperfect Tense. Past Imperfect Tense में वैसी क्रिया होती है जो बीते समय में जारी थी या चल रही थी। Definition भी देख सकते हैं, हिंदी में भी है, वैसी क्रिया जो भूतकाल में जारी थी या चल रही थी तो उसे Past Imperfect Tense में कहा जाता है, है ना। भूतकाल में जारी थी या चल रही थी तो वह कौन Tense में हो जाएगा? Past Imperfect Tense में। इस हिंदी एग्जाम्पल को देखिए, वे लोग क्रिकेट खेल रहे थे, वे लोग यहाँ सब्जेक्ट है, क्रिकेट ऑब्जेक्ट है, खेल रहे थे वर्ब है, है ना। तो खेल रहे थे से क्या पता चलता है? खेलने की क्रिया बीते समय में जारी थी, तो ये हो जाता है पास्ट, है ना, इम्परफेक्ट, है ना, Tense में हो जाता है। ये Past Imperfect Tense में होता है क्योंकि खेल रहे थे से पता चलता है क्रिया जारी थी। इसका अंग्रेजी देखिए, वे लोग का अंग्रेजी दे सब्जेक्ट हो गया, क्रिकेट जो ऑब्जेक्ट है यहाँ क्रिकेट हो गया, खेल रहे थे वेयर प्लेइंग वर्ब हो गया, यहाँ देखिए वेयर प्लेइंग वर्ब हो गया, और ये कौन Tense में हो गया? Past Imperfect Tense में। फिर देखिए वह, यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ वह छूटा है, इसमें आपको वह समझना होगा, है ना। यहाँ देखिए यहाँ वह होगा, है ना, तो यह देखिए लिखा होगा वह, हाँ। फिर देखिए वह किताब पर, वह यहाँ सब्जेक्ट हो गया, किताब ऑब्जेक्ट हो गया, पढ़ रही थी वर्ब हो गया। तो पढ़ रही थी से क्या पता चलता है? पढ़ने की क्रिया बीते समय में जारी थी या चल रही थी, तो ये भी कौन Tense में हो जाएगा, ये भी हो जाएगा पास्ट, है ना, इम्परफेक्ट Tense में होगा, क्योंकि इससे पता चलता है कार्य बीते समय में जारी थी। इसका अंग्रेजी भी देखिए, वह जो है इसका अंग्रेजी शी हो गया, किताब ऑब्जेक्ट है, यहाँ ए बुक ऑब्जेक्ट हो गया, पढ़ रही थी के लिए वाज रीडिंग वर्ब हो गया, तो ये उसी तरह ये भी कौन Tense में हो गया, Past Imperfect Tense में। ये वैसी क्रिया जो बीते समय में जारी थी या चल रही थी उसे Past Imperfect Tense में कहा जाता है। उम्मीद है आपको definition समझ में आया होगा, एग्जाम्पल समझ में आया होगा, लेकिन पूरा देखिए, है ना, पूरा देखिए, ये आपके लिए मैं भेज रहा हूँ, है ना। फिर चलिए आगे देखते हैं, आइडेंटिटीज को पहचानते कैसे हैं, है ना। देखिए हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा, है ना। ए नंबर में लिखा है इन हिंदी, रहा था, रही थी, रहे थे। कोई भी हिंदी सेंटेंस है जिसमें रहा था, रही थी, रहे थे लगा रहता है, वह Past Imperfect Tense हो जाता है, है ना। जैसे पढ़ना क्रिया है, पढ़ रहा था, पढ़ रही थी या पढ़ रहे थे। लिखना क्रिया है, लिख रहा था, लिख रही थी, लिख रहे थे। दौड़ना हिंदी में है, दौड़ रहा था, दौड़ रही थी, दौड़ रहे थे। तो इस तरह कोई भी क्रिया, है ना, जिस हिंदी क्रिया जिसके अंत में रहा था, रही थी, रहे थे लगा रहता है, वह Past Imperfect Tense में होता है। चलिए दोस्तों हम लोग बी में देखते हैं, है ना। देखिए बी इन इंग्लिश, देखिए लिखा in English was were V four. English कोई सेंटेंस हो इंग्लिश में जिसमें वाज वेयर वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगा हुआ हो, वह पास्ट इंपरफेक्ट में होता है। जैसे we were helping the poor, देखिए यहाँ वेयर हेल्पिंग लगा है ना, वेयर के बाद वी फोर है ना, पास्ट इंपरफेक्ट हो गया, है ना। He was reading a book, देखिए यहाँ वाज रीडिंग है ना, ये पास्ट इंपरफेक्ट हो गया। फिर जैसे देखिए यहाँ लिखा है स्ट्रक्चर ऑफ ट्रांसलेशन कैसे बनाएंगे, उसका स्ट्रक्चर देखिए हम लोग देख लेते हैं, है ना। देखिए लिखा है एफर्मेटिव स्ट्रक्चर, है ना। देखिए affirmative subject plus was were V four plus object. Negative structure है, है ना। यहाँ देखिए negative subject plus was were not plus V four plus object. Interrogative दो तरह का होता है, एक यस नो होता है और एक डब्ल्यू एच होता है। तो देखिए यस नो स्ट्रक्चर देखिए यहाँ was where subject, negative बनाने के लिए not V four object last में question mark. W H structure देखिए, डब्ल्यू एच वर्ड है यहाँ, तब वाज वेयर है, सब्जेक्ट ब्रैकेट में नॉट है, वी फोर ऑब्जेक्ट लास्ट में क्वेश्चन मार्क। इस तरह यह इसका स्ट्रक्चर होता है। चलिए दोस्तों कुछ एग्जाम्पल्स भी हम लोग देख लेते हैं जिसका संबंध इस Tense से है ना। जैसे देखिए लिखा है, है ना, जैसे लिखा राम उन, राम उन लोगों के साथ शतरंज खेल रहा था। देखिए इसमें खेल रहा था, रहा था लगा है, पास्ट इंपरफेक्ट है, अफर्मेटिव है। पहले राम का अंग्रेजी राम दीजिए, खेल रहा था वर्ब है, वाज प्लेइंग दीजिए, है ना। शतरंज है, सॉरी यहाँ कार्ड हो गया, कार्ड नहीं होगा यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा चेस, है ना, यहाँ चेस हो जाएगा, मिस्टेक है, चेस विथ देम, है ना, यहाँ चेस हो जाएगा, Past Imperfect Tense का एग्जाम्पल है, है ना। फिर दूसरा, वह गाना नहीं गा रहा था, देखिए रहा था लगा है, नहीं लगने से नेगेटिव हो गया, पास्ट इम्परफेक्ट का नेगेटिव हो गया, नेगेटिव स्ट्रक्चर के अनुसार बनाइए, he was not singing a song, ये हो गया। क्या मेरे पिताजी उन बच्चों को पढ़ा रहे थे, देखिए पढ़ा रहे थे लगा है, पास्ट इम्परफेक्ट हो गया, क्या से शुरू हुआ, यस नो क्वेश्चन हो गया। वाज माय फादर, देखिए लिखा was my father teaching those children, was my father teaching those children, है ना। फिर देखिए लिखा है क्या तुम मुझे धोखा नहीं दे रहे थे, देखिए दे रहे थे, क्या से शुरू है, ये भी यस नो क्वेश्चन ही है, लेकिन नहीं लगने से नेगेटिव हो गया। Were you not cheating me, देखिए लिखा है were you not cheating me, है ना, तुम वहाँ क्यों जा रहे थे, तुम वहाँ क्यों जा रहे थे, why were you going there, why were you going there, ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन है, है ना। वह तुम्हें कैसे मदद नहीं कर रही थी, देखिए लिखा है how was she not helping you, है ना। तो इस तरह आप अभी Past Imperfect Tense का definition देखें, उसकी आइडेंटिटी, उसका एग्जाम्पल, स्ट्रक्चर्स और स्ट्रक्चर से रिलेटेड एग्जाम्पल्स, है ना। तो दोस्तों ये पूरा वीडियो देखिए, ये आपके लिए है। आप अपने दोस्तों को, है ना, जिसके पास नहीं भी है तो उसको शेयर कर दीजिए ताकि उसको भी कुछ फ़ायदा मिले, वो भी कुछ सीखे, उनकी भी तैयारी हो सके। दोस्तों ये सिर्फ इंटर पास करने के लिए नहीं है, सभी क्लास के बच्चों के लिए है। इसलिए उम्मीद है कि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे। Thank you for watching this video.